नमस्कार, मैं हूं सतीश शर्मा और आप देख रहे हैं rajasthan tak. चुनावी मोड में आने से पहले लगातार राजस्थान में हो रहे सर्वे को देखते हुए राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पीसीसी ने एक बार फिर राहुल गांधी के चुनावी शंखनाद का आगाज जो है बांसवाड़ा से करने का सोचा था और बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम से इस शंखनाद की शुरुआत होनी थी, लेकिन इस शंखनाद की जगह को लेकर अब कांग्रेस में एक अंतरकलह शुरू हो गया है। सीडब्ल्यूसी मेंबर रहे और वर्तमान में स्टेयरिंग कमेटी में मेंबर हैं रघुवीर मीणा, वो लगातार इसका विरोध कर रहे हैं। उदयपुर में जब मंगलवार को एक बैठक हुई जहां कांग्रेस के प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा और गोविंद डोटासरा बैठक ले रहे थे, तब रघुवीर मीणा ने कहा कि आपने स्थान का चयन गलत कर लिया है, अब हम भीड़ मौके पर कैसे जुटाएं, कैसे हम राजसमंद, सिरोही, माउंट आबू समेत तमाम टीएसपी इलाकों से आदिवासियों की भीड़ राहुल गांधी की सभा में लेकर आएं, क्योंकि दावा तो ये है कि प्रधानमंत्री मोदी की छह सभाओं को मिलाकर जो भीड़ राहुल गांधी की सभा में जुटाए जाने की तैयारी है, लेकिन अब यहाँ भीड़ जुटा पाना हर एक आदिवासी नेता के लिए बड़ा टास्क बन गया है। जी हाँ, ठीक सुन रहे हैं आप, राजस्थान में जिस तरह से चुनावी घमासान शुरू हो चुका है और इसी चुनावी घमासान के बीच राहुल गांधी की सभा के शंखनाद में कांग्रेस ने एक बड़ी चूक कर दी है और चूक का कारण है कि तमाम आदिवासी नेता, इसमें आप बात करेंगे तो स्टीयरिंग कमेटी के रघुवीर मीणा, महेंद्रजीत सिंह मालविया समेत तमाम जो बड़े नेता हैं, आदिवासी समाज से ताल्लुकात रखते हैं, वो नेता डूंगरपुर के बेणेश्वर से इस सभा को करना चाहते थे, लेकिन इसी दरमियान एक कम्युनिकेशन गैप ने ये सभा बेणेश्वर से मानगढ़ में शिफ्ट कर दी और अब मानगढ़ में इस सभा की तमाम तैयारियों के बीच सभी आदिवासी नेताओं को यह डर है कि हम कैसे वहां पर भीड़ जुटाएंगे। दरअसल आप इस बात को समझिए कि उदयपुर से जिस तरह से मानगढ़ को रास्ता जाता है, वहां पहुंचने के लिए करीब छः से सात घंटे का सफ़र है। वहां पर जिस तर स्थान पर समाधि स्थल बना हुआ और जो सभा स्थल बनाया जाना है, वहां पर करीब पाँच किलोमीटर की दूरी होगी। कैसे भीड़ को पाँच किलोमीटर के उस दायरे में ले जाया जाएगा और तमाम जिलों से आप देखिए, न सिर्फ उदयपुर संभाग, उदयपुर संभाग के आसपास भी अगर आप बात करेंगे तो सिरोही, भीलवाड़ा, पाली, तमाम जिलों से कांग्रेसी कार्यकर्ताओं को टारगेट दिया गया है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने ब्लॉक से, विधानसभा से लोगों को लेकर आए, लेकिन अब भीड़ को लाना कांग्रेस के लिए एक बड़ी चुनौती बन गई है।
और इसका असर जिस तरह से मंगलवार को बैठक हुई तो प्रभारी के सामने और पीसीसी चीफ के सामने भी देखने को मिला है। अब आप बात समझिए कि मानगढ़ धाम महत्वपूर्ण क्यों है। मानगढ़ धाम वो स्थान है जहां पर 1500 से ज़्यादा वनवासी यानी आदिवासी वर्ग से ताल्लुकात रखने वाले लोग शहीद हुए थे। 1913 में यहाँ पर एक आंदोलन हुआ था और जिसका नेतृत्व गोविंद गुरु कर रहे थे। तभी अंग्रेजों की टुकड़ी वहाँ पर पहुंची और उन्हें भून दिया गया। तब से वो स्मारक अपने आप में खासा महत्वपूर्ण हो गया और आदिवासी वोट बैंक के लिहाज से हर सरकार के लिए, हर पार्टी के लिए, हर दल के लिए काफ़ी अहम हो गया। 2023 के रण में भी मानगढ़ धाम काफ़ी महत्वपूर्ण है और एक यही बड़ा कारण है कि राहुल गांधी की सभा अशोक गहलोत समेत कांग्रेस की प्रदेश कमेटी चाहती थी कि मानगढ़ धाम में हो, लेकिन जिस तरह से बांसवाड़ा से आने वाले महेंद्रजीत मालविया जो वर्तमान में कैबिनेट मंत्री हैं, उदयपुर के सलूम्बर से पहले विधायक रह चुके, सांसद रह चुके उदयपुर से रघुवीर मीणा वो हैं। इसके अलावा जनजातीय मंत्री अर्जुन बामनिया हैं। तमाम लोग अब इस बात का कहीं ना कहीं चिंतन कर रहे हैं कि कैसे मौके पर ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ जुटाई जा सकती है। जिस तरह से आप बात करेंगे चित्तौड़गढ़ जिले से आप भीड़ लाएंगे, प्रतापगढ़ से आप भीड़ लेकर पहुंचेंगे, बांसवाड़ा से भीड़ लाना संभव है, आप लेकर आ जाएंगे, लेकिन आप उदयपुर से भीड़ कैसे ले जाएंगे, क्योंकि सात घंटे का सफ़र है और उस 200 किलोमीटर के डिस्टेंस को कैसे पार किया जाएगा, आठ घंटे के सफ़र को कैसे भीड़ के रूप में तब्दील कर कर उस मोदी के लक्ष्य से जोड़ा जाएगा, अपने आप में ये भी महत्वपूर्ण है। तो फिलहाल कांग्रेस के बीच बड़ा संकट ये कि मानगढ़ धाम में हम लोग कैसे ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ लेकर पहुँचें ताकि जो टारगेट पीसीसी द्वारा दिया गया, फिलहाल टारगेट की जो संख्या है वो पीसीसी की तरफ से क्लियर नहीं है, लेकिन हर विधानसभा से बड़ा टारगेट इस बार कहीं ना कहीं दिया है, क्योंकि राहुल गांधी की चुनाव को लेकर ये बड़ी सभा है और इस सभा अपने आप में महत्वपूर्ण है। लेकिन इसी बीच कांग्रेस की गुटबाजी एक बार फिर देखने को मिल गई है। तमाम आदिवासी नेता जो बात कर रहे हों कि कांग्रेस को एक बार फिर आदिवासी इलाकों से ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जिताकर हम एक बार में प्रदेश में गहलोत की सरकार बनाएंगे, लेकिन जिस तरह से अब नेताओं में विरोधाभास नज़र आ रहा है, अंतर्कलह की स्थिति नज़र आ रहा है, उसमें कहीं ना कहीं सीएम गहलोत को भी चिंता में ला दिया है। तो फिलहाल सबसे बड़ा टारगेट जो है पीसीसी के सामने भी ये है कि जिस तरह से नेताओं में आपसी विरोध हो रहा है उसे थामा जाए और किसी न किसी रूप से जो बेणेश्वर की मांग है उसे वापस मानगढ़ में तब्दील कर कर हर किसी को संतुष्ट करके इस सभा को किसी न किसी रूप में सफल बनाया जाए। सतीश शर्मा, rajasthan Tak, उदयपुर।